जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के राशिफल की चर्चा करेंगे और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें सुनें, तभी आप कुंभ राशि वालों के राशिफल की पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मून साइन पर। जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन्म कुंडली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है। जिस राशि में चंद्रमा है वही उनकी राशि है। जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अक्षर से अपनी नाम राशि जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राशि से देख व सुन सकते हैं। तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं। पहले आज का विचार जान लेते हैं। मित्रों याद रखना, अपने सपनों की उड़ान हमेशा ऊंची रखना, क्योंकि अगर कामयाबी ना भी मिली तो जीने का हुनर अवश्य मालूम हो जाएगा। जीवन की सच्चाई है कि कोई कितना भी अंदर से मजबूत क्यों न हो, लेकिन किसी खास इंसान की कमी उसे रुला देती है। व्यक्ति के पास अगर धन ना हो तो रिश्ते उंगली पर गिने जाते हैं और धन अधिक हो जाए तो रिश्ते डायरी पर लिखे जाते हैं। इसलिए मित्रों, खुशहाल जिंदगी जीने के लिए सबसे बेहतर ये होगा कि आप संतुष्ट रहें और जो कुछ भी ईश्वर ने आपको दिया है वो अच्छा है, ऐसा स्वीकार करें। मित्रों, जीवन की एक सच्चाई है, आप वही करते हैं जो दूसरे चाहते हैं। कभी अगर खुद के अनुसार कार्य करके देखें, आपको सफलता भी मिलेगी और कामयाब भी बनोगे। मित्रों, लोहा जितना अधिक गर्मी की मार सहन करता है उतना ही अधिक शक्तिशाली हथियार बनता है। उसी तरह व्यक्ति जितना अधिक परिश्रम में तपता है उतनी मजबूत सफलता हासिल करता है। संकल्प शक्ति कहती है कि सिर्फ एक बार ठान लो कि आपको जीतना है, फिर कोई नहीं हरा सकता है। चाहे जीवन की कोई भी रेस हो, आपकी जीत निश्चित होगी। चलिए मित्रों राशिफल जानते हैं। सबसे पहले चंद्रमा के गोचर की बात करते हैं तो सात, आठ और नौ अप्रैल को चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे और पंचम भाव में रहेंगे। तो पंचम भाव में चंद्रमा के गोचर के परिणाम अच्छे होते हैं। पंचम भाव में चंद्रमा का गोचर होगा। पंचम भाव में मिथुन राशि है, शिक्षा का भाव है, प्रेम संबंधों का भाव है, तो वहाँ पर चंद्रमा के गोचर के परिणाम आपको अच्छे देखने को मिलेंगे। बस थोड़ा बहुत आप अपने संतान के साथ, अपने प्रेमी प्रेमिका के साथ व्यर्थ के बाद विवाद से बचें, उसको लेकर कोई तनाव देखने को मिल सकता है। और स्वास्थ्य में आपको थोड़ा पेट से संबंधित स्वास्थ्य समस्या का ध्यान रखना होगा। थोड़ा आलस हो सकता है, थोड़ा निराश रह सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। सात, आठ और नौ अप्रैल को आय के मामले में आपको आय होती रहेगी, आय में कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। बस आपको एक बात ध्यान रखना है कि आपका पढ़ाई में मन भी लगेगा, एकाग्र भी रहेंगे, पर आपको ध्यान इतना रखना है कि आपको अपने प्रेमी प्रेमिका से कोई व्यर्थ का वाद विवाद नहीं करना है, जीवन साथी के साथ भी व्यर्थ के वाद विवाद से बचना है।
10 अप्रैल की बात करें तो चंद्रमा कर्क राशि में रहेंगे और कर्क राशि में ही रहेंगे तो कर्क राशि के स्वामी भी चंद्रमा हैं, जहाँ पे छठा भाव है, अपने ही छठे भाव में चंद्रमा का गोचर होगा। शनि की वहाँ पर दृष्टि होगी आपस में, तो वहाँ पर चंद्रमा का गोचर होगा 10 अप्रैल को, तो कर्क राशि में रहेंगे तो वहाँ पर ऋण रोग शत्रु का भाव है। तो अगर आप कोई कंपटीशन एग्जाम वगैरह की तैयारी कर रहे हैं और आपका 10 अप्रैल को कोई पेपर वगैरह है तो वहाँ आपको सफलता देखने को मिलेगी अगर कोई कंपटीशन एग्जाम वगैरह दे रहे हैं। और शत्रु आप पर हावी नहीं हो पाएंगे और कर्ज लेने देने से बचें तो ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी अगर आपका कोई पैसा फंसा हुआ है कहीं पर, उसका आप प्रयास करें तो वो इस समय आपका निकल सकता है, लेकिन खर्चे ज़्यादा बढ़े रहेंगे क्योंकि आपके राशि स्वामी का गोचर बराबर बारहवें भाव में बना रहेगा। और आप किसी बात पर अत्यधिक सोच सकते हैं, थोड़ा मानसिक तनाव हो सकता है, इसलिए अपनी इस आदत में आप सुधार लाने का प्रयास करें जिससे कि आपको सफलता मिलने का चांस बनेगा और आप सफलता पाएंगे। आर्थिक जीवन में भाग्य का साथ मिलेगा, लेकिन आपको इस समय कोई भी निवेश करना है तो पहले आप उसको जांच परख कर वास्तविकताओं का आकलन कर लें, उसके बाद ही निवेश करें। और आपके परिवार के कई लोग इस समय आपसे व्यर्थ का वाद विवाद कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखें। और आप अपने आप में अहम ना पालें, ये भी ध्यान रखें। अगर आप अहम पालेंगे तो व्यर्थ का वाद विवाद जरूर होगा। और दूसरों की बातों को भी महत्व देना सीखें और अपने बॉस के साथ कोई भी ऐसी बातें ना करें जिससे कोई दिक्कत हो। और जिस बात को लेकर अभी आप असहज महसूस कर रहे हैं अपने कार्य क्षेत्र में, उसको आप अपने सहयोगियों के साथ या अपने बॉस के साथ आराम से समझौते के साथ हल करें। कोई भी वाद विवाद ना करें तो ये अच्छा रहेगा। इस समय आपके जीवन साथी को उनके कार्य क्षेत्र में सफलता मिल सकती है। इसके परिणाम स्वरूप आपके वैवाहिक जीवन में भी खुशियां रहेंगी और साथ ही आपके जीवन साथी के साथ, आप प्रेमी प्रेमिका के साथ कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो समय अच्छा ही बीतेगा। चलिए उपाय की बात कर लेते हैं। उपाय की बात करें तो आप शनिवार वाले दिन किसी नेत्रहीन व्यक्ति को भोजन करा दें। अगर दो चार व्यक्तियों को करा दें तो बहुत अच्छा रहेगा और अगर नहीं हो सके तो एक व्यक्ति को भी अगर भोजन कराएंगे तो उससे भी आपको लाभ मिलेगा। तो ये उपाय आप कर लें मित्रों, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। तो मित्रों, आज मैंने आपसे कुंभ राशि के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की। ये राशिफल सामान्य राशिफल है, ये सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति और आपकी वर्तमान दशा और अंतर्दशा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति, इन सभी बातों पर बहुत कुछ निर्भर करता है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।